तो hello everyone welcome back to newlight NEET में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो सर आज हम लेकर आए हैं एक नए एपिसोड के साथ और ये एपिसोड है सर एपिसोड नंबर थर्टी थ्री।
जी हाँ। और ESSENTIAL MINERAL NUTRITION very important topic.
तो सर
और इसमें बच्चों आप लोगों को बहुत इधर उधर का इरेलीवेंट पॉइंट्स नहीं याद करने हैं, सिर्फ जो पॉइंट्स पूछे गए हैं, टाइप्ड क्वेश्चंस ही आते हैं इसमें। टाइप क्वेश्चंस मतलब जो पहले से पूछे गए हैं उसी से रिलेटेड पॉइंट्स पूछे जाते हैं, तो वही पॉइंट्स हम लोग रिकवर कर लेते हैं। आइए,
और सर हम लोग सर आप देख रहे होंगे ESSENTIAL MINERAL NUTRITION में पहुंच गए तो हम लोगों ने ऑलरेडी तीन मिनट्स कंप्लीट कर दिए।
Okay, congratulations
Thank you sir. और सर ये हमारा यूनिट फोर है प्लांट फिजियोलॉजी से।
जी।
प्लांट फिजियोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है, तो सर देख लेते हैं इस वाले में क्या है। और अगर अभी तक किसी बच्चे ने कोई भी एपिसोड मिस किया है तो जल्दी से जाओ हमारे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक दिया है उस पर जाके जल्दी से देख लो और लाइक शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो
तो पहला यहाँ पर एलिमेंट दिया है पोटेशियम, तो आपको याद इसमें ये रखना है किस फॉर्म में ये एब्जॉर्ब होता है, क्या इसका रोल है।
पोटेशियम, पोटेशियम आयन के फॉर्म में इसको एब्जॉर्ब करते हैं सर।
जी,
मोर अबंडेंट क्वांटिटीज में इसको meristematic tissue, bud, leave and root tips में चाहिए होता है सर।
मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज में चाहिए। जी
ये एनायन और कैटायन बैलेंस बनाता है और प्रोटीन सिंथेसिस में भी इन्वॉल्व होता है, opening and closing of stomata.
जी जी, ये आपको पता ही होगा, पोटेशियम मैलेट हाइपोथेसिस है।
बिल्कुल बिल्कुल। And maintenance of turgidity of cells, तो टर्जिडिटी ऑफ सेल्स में भी हेल्प करता है।
जी
तो यहाँ से बच्चों को याद कर लेना इसी में ही कि पोटेशियम आयन के फॉर्म में इसको हम लोग एब्जॉर्ब करेंगे और अबंडेंट होता है quantity meristematic tissue, bud, leaves and root tips.
जी,
Anion cation को बैलेंस को मेंटेन करेगा, protein synthesis, opening and closing of stomata और साथ ही साथ आपका टर्जिडिटी ऑफ सेल्स को भी मेंटेन करेगा। देन सर कैल्शियम काफी सर इंपॉर्टेंट है सर, अगर
Calcium is again again required for meristematic and differentiating tissue.
डिफरेंशिएटिंग टिश्यूज,
During cell division, it is used in the synthesis of cell wall. Calcium pectate के फॉर्म में प्रेजेंट है, मिडिल लैमेला में ये,
बिल्कुल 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 माइटोटिक स्पिंडल के फॉर्मेशन में and accumulates in older leaves involved in the normal functioning of cell membranes और कुछ एंजाइम्स को भी सर ये एक्टिवेट करती है ड्यूरिंग मेटाबॉलिक एक्टिविटी।
वेरी important.
सर यहाँ पे बच्चों को एक पॉइंट और सर हम बताना चाहेंगे कि ESSENTIAL MINERAL NUTRIENTS की बात हो रही है तो सर इसमें भी दो तरह के होते हैं, एक आपका माइक्रो दूसरा मैक्रो।
जी, मैक्रो
तो सर अगर मैक्रो की बात कर ले तो इनका जो रिक्वायरमेंट होता है वो ज़्यादा होता है, मोर देन, बिल्कुल।
जी, more than 10 millimoles per kg of dry matter,
और अगर हम माइक्रो की बात करें तो less than.
less than 10 millimole per kg of dry matter.
sir इनके लिए एक ट्रिक है, बच्चे बहुत कंफ्यूज होते रहते हैं।
जी
तो सर एस और पी ब्लॉक के जितने एलिमेंट्स हैं एक्सेप्ट क्लोरीन और बोरॉन, इन दोनों को छोड़ दे तो हमारा बन जाता है बिल्कुल।
जी जी जी, मैक्रो, ओके
और अगर हम बात कर ले माइक्रो की सर, तो माइक्रो में हमारे डी ब्लॉक के जितने एलिमेंट्स हैं वो हमारे बन जाते हैं माइक्रो।
जी, ओके
तो सर बस कुछ नहीं करना, बस अगर वो ये एलिमेंट
ओके। तो बहुत बहुत अच्छी ट्रिक है, आप लोगों ने केमिस्ट्री में वैसे भी एस पी और डी ब्लॉक याद किया ही होगा, तो इसको अप्लाई कीजिएगा।
जी और सर फंक्शनिंग के बेसिस पे भी हम लोग कई तरह के एलिमेंट्स देखते हैं जो कि आपके एनसीईआरटी में गिवन है तो उनको भी एक बार रिकॉल कर लेना। हम यहाँ पे वो कवर अप कर रहे हैं जिससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं।
जी।
तो सर एक बार बता देते हैं सॉरी फॉर इंटरप्शन
अरे नहीं ma'am it's okay important point है तो बच्चों को याद होगा अच्छे से।
जी।
It is absorbed by plants in the form of divalent magnesium ion.
Sir then बिल्कुल।
It activates the enzymes of respiration, photosynthesis and are involved in the synthesis of DNA and RNA, constituent of the ring structure of chlorophyll.
DNA and RNA very important
बीच में प्रेजेंट होगा ring structure and helps to maintain the ribosome structure.
ribosome बिल्कुल।
दो राइबोसोम की सब यूनिट्स या पॉलीसोम का फॉर्मेशन ये मैग्नीशियम आयन के कॉन्सेंट्रेशन पर ही डिपेंड करता है। अगर मैग्नीशियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन कम है तो राइबोसोम के जो सब यूनिट्स हैं वो सेपरेट फॉर्म में रहते हैं।
जी।
फिर सल्फर का दिया हुआ है।
सल्फ़र सर इससे काफ़ी क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं।
जी, अमाइनो एसिड्स में प्रेजेंट है, ये पूछी भी जाती है cysteine and methionine, sulphur containing amino acids, ये कोएंजाइम्स में भी प्रेजेंट है, विटामिन्स में भी प्रेजेंट है, थायमीन, बायोटिन, कोएंजाइम ए और फेरोडॉक्सिन।
बिल्कुल। methionine बिल्कुल।
तो ये कहाँ कहाँ पर प्रेजेंट है ये ध्यान रखें।
और सर ये रिच सोर्स भी होता है, अगर हम ब्रेसिकेसी मेंबर्स की बात कर ले, जो ब्रेसिकेसी फैमिली होती है तो अगर हम ऑयल सीड्स वगैरह में देखें तो उसमें भी सल्फ़र का रिच
जी। ओके। ओके, तो सल्फर जो है ये ब्रासिकेसी मेंबर्स में, फैमिली के मेंबर्स में प्रेजेंट होगा।
बिल्कुल।
Iron, plants obtain iron in the form of ferric ions.
ferric sir ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस फॉर्म में हम लोग ऑब्टेन करते हैं तो जितने भी दिए हुए हैं, चाहे वो मैग्नीशियम का दिया हो, चाहे वो सल्फ़र का दिया हो, चाहे आयरन का, किस फॉर्म में इसको ऑब्जर्व करोगे वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी हाँ, वेरी इंपॉर्टेंट। जी। जी। जी।
सर ये बहुत ज़्यादा माइक्रो न्यूट्रिएंट है अगर हम बात कर लें इसकी।
ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जहाँ पर होगा, फेरोडॉक्सिन, साइटोक्रोम्स यहाँ पर प्रेजेंट है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
Reversibly oxidized from ferrous to ferric during electron transfer.
during electron Transfer.
It activates catalase enzyme and is essential for the formation of chlorophyll.
तो सर ये मेटल आयन की तरह भी काम करेगा।
Yes.
बिल्कुल। तो
तो ये मैग्नीशियम, और यहाँ पर ध्यान रखिएगा मैग्नीशियम जो है रिंग स्ट्रक्चर ऑफ क्लोरोफिल और iron for the formation of chlorophyll.
जी। तो कंफ्यूज नहीं होना है, अगर रिंग स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो मैग्नीशियम होगा, अगर फॉर्मेशन ऑफ़ क्लोरोफिल की बात कर लेंगे तो आयरन आ जाएगा।
जी। जी।
सर नेक्स्ट है हमारा मैग्नीज।
मैंगनीज इट इज absorbed.
और सर काफी क्वेश्चन पूछे गए 2012, 15 और 20 में दो बार।
जी। मैग्नस आयन के फॉर्म में ये एब्जॉर्ब होता है, अगेन इंपॉर्टेंट।
जी।
और फोटोलिसिस ऑफ वाटर फोटोसिंथेसिस में वो दिया भी हुआ है, best defined function of manganese is in the splitting of water photosynthesis.
स्प्लिटिंग ऑफ वाटर, splitting of water.
Oxygen evolving complex का इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है apart from chlorine. Plants obtain zinc as Zn2 plus ion. It activates various enzyme, especially carboxylases. ये इंपॉर्टेंट
और सर जिंक हमारा मेटल आयन की तरह भी वर्क करता है, अगर हम कार्बोनिक एनहाइड्रेस की बात कर लें या कार्बोक्सी पेप्टाइडेस में भी दें, बिल्कुल एक्टिवेटर का काम करता है।
जी, एक्टिवेटर का काम करता है जी।
ऑफ ऑक्सीजन बिल्कुल।
सिंथेसिस ऑफ ऑक्सीजन में भी ये इंपॉर्टेंट है, ये
इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देन हमारा है कॉपर को कॉपर को किस फॉर्म में?
क्यूप्रिक आयन के फॉर्म में it is essential for the overall metabolism in plants.
Cupric ions C U two plus
Like iron, it is associated with certain enzymes involved in redox reaction. तो copper and iron redox reaction में क्यूप्रस टू क्यूप्रिक।
कई रिएक्शंस में इन्वॉल्व होते हैं। ठीक है बोरॉन से uh, किस फॉर्म में?
ये बोरेट के फॉर्म में B O three three minus and B four O seven two minus ये पूछा गया इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
टू माइनस
Boron is required for uptake and utilization of calcium.
Calcium
Calcium के यूटिलाइजेशन के लिए मेम्ब्रेन फंक्शनिंग, पॉलन जर्मिनेशन, ये पॉइंट भी आ चुका है। Cell elongation, cell differentiation and carbohydrate translocation.
तो ध्यान में रखना है कि किस फॉर्म में B O three three minus और B four O seven two minus और uptake and utilization of calcium के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। Membrane functioning, pollen germination, cell elongation, cell differentiation और कार्बोहाइड्रेट के ट्रांसलोकेशन में भी बोरॉन की काफी रोल होता है।
जी।
Then sir molybdenum, sir बहुत
Molybdenum plants obtain it in the form of molybdate ions, MoO2 2 plus.
molly बिल्कुल molybdate
It is a component of several enzymes including nitrogenase and nitrate reductase.
nitrogenase
दोनों में है, both of which participate in nitrogen metabolism.
nitrogen Metabolism में काफी रोल होता है।
जी।
नाइट्रोजनेस में सर हमारा मॉलीबेडनम और आयरन, बिल्कुल जी
आयरन दो कंपोनेंट्स हैं उसके। Chlorine, it is absorbed in the form of chloride ion along with sodium and potassium. It helps in determining the solute concentration and the anion cation balance in cells. It is essential for the water splitting reaction, जैसा हम लोगों ने ऊपर अभी बताया था, a reaction that leads to oxygen evolution.
बिल्कुल। तो यहाँ पे भी आपने देखना था मैग्नीज भी स्प्लिटिंग ऑफ वाटर करा रहा है और यहाँ पे भी क्लोरीन में भी देख रहे हो।
जी जी
और अगर हमने पोटेशियम की बात की थी वहाँ पे भी एनायन कैटायन का बैलेंस हो रहा है और जैसे कि आप जानते हो वो थ्योरी में इन्वॉल्व है सोडियम पोटेशियम।
जी हाँ
ठीक है सर, क्वेश्चंस देख लेते हैं जो कि आए हुए हैं पिछले सालों में।
जी हाँ। Match the following concerning essential elements and their functions in plants.
बिल्कुल,
तो आयरन अभी हम लोगों ने देखा, this is required for chlorophyll biosynthesis.
for chlorophyll Biosynthesis
Zinc जो है ये इंडोल एसिटिक एसिड,
और क्लोरोफिल के रिंग स्ट्रक्चर में कौन सा एलिमेंट होता है वो आंसर करना है आपको।
जी
बोरो
जिंक जो है ये इंडोल एसिटिक एसिड जो ऑक्सिन है, नेचुरल auxin,
मैग्नीज आपका photolysis of water and boron आपका पॉलन जर्मिनेशन।
पॉलन
और बोरॉन को हम लोग B O three three minus के फॉर्म में और B four O seven two minus के फॉर्म में इसको एब्जॉर्ब करते हैं।
जी
तो यहाँ पे सर आंसर कौन सा चला जाएगा?
जी। आंसर होगा A three B four, A three B four.
तो sir A three से हमारा एक ही, तो ये हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
जी जी।
Sir next
Which of the following elements is responsible for maintaining turgor?
maintaining Turgor, तो टर्जिडिटी के लिए सबसे पहले जो हमने पढ़ा था भैया पोटेशियम काफी इंपॉर्टेंट है, एनायन कैटायन बैलेंस को मेंटेन करेगा, टर्जिडिटी को बढ़ाएगा।
जी पोटेशियम, करेक्ट। जी
और सर इसको भी हम लोग पोटेशियम आयन के फॉर्म में ही एब्जॉर्ब करेंगे।
जी। In which of the following form iron is absorbed by plants? तो आयरन का एब्जॉर्प्शन किस फॉर्म में होगा?
फेरिक, बिल्कुल।
फेरिक।
और ये सर किस लिए Formation of chlorophyll की।
Chlorophyll biosynthesis के लिए ज़रूरी है ये।
बिल्कुल।
Which is essential for the growth of root tip तो रूट टिप के लिए कैल्शियम क्योंकि हमें पता है ये ये डिफ्रेंशिएशन और जो मेरिस्टेमेटिक जहाँ पर होगा, वहाँ पर एक्टिविटी के लिए ज़रूरी है।
मेरिस्टेमेटिक बिल्कुल calcium
तो calcium then the oxygen evolved during photosynthesis comes from water molecules.
water Molecules
Which one of the following pair of element is involved in this reaction?
तो सर हम लोगों ने दो देखा था मैग्नीज क्लोरीन तो यहाँ
Ji manganese and chlorine. Oxygen evolving complex दो एलिमेंट्स.
तो सी ऑप्शन यहाँ पे सर करेक्ट हो जाएगा।
जी।
सर नेक्स्ट क्वेश्चन आया है which of the following element is a constituent of biotin तो
तो biotin as you all know ये विटामिन और इसके कॉन्स्टिट्यूएंट कौन है? सल्फ़र
और सल्फ़र कंटेनिंग जो अमाइनो एसिड्स हैं, उनको आंसर आपको करना है कमेंट बॉक्स में।
जी। Best defined function of manganese in green plants तो मैंगनीज का photolysis of water जी।
फोटोसिंथेसिस में splitting of water तो यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट चला जाएगा। देन अगर सर नाइट्रोजन फिक्सेशन या मेटाबॉलिज्म ऑफ़ नाइट्रोजन की बात करें तो कौन सा एलिमेंट है?
एंड जी हाँ।
वो आपको आंसर करना है, अभी हम लोग ने डिस्कस किया है ऑलरेडी And
जी। An element playing important role in nitrogen fixation again आ गया तो मॉलिब्डेनम
sir आप आ ही गया। ठीक है। जी तो यहाँ पे मॉलिबिडनम और अगर हम आयरन की बात करें तो नाइट्रोजनस एंजाइम में प्रेजेंट होता है, वो भी ध्यान में रखना। Manganese is required in sir again फिर से सवाल आया इसमें प्लांट सेल वॉल फॉर्मेशन तो प्लांट सेल वॉल फॉर्मेशन की सर अगर बात करें तो बच्चों को पता है कैल्शियम कैल्शियम पेक्टेट काफ़ी इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है। फोटोलिसिस ऑफ़ वाटर में यहाँ पे आ जाएगा बी और क्लोरोफिल सिंथेसिस में तो आयरन बच्चे जानते ही हैं।
मैंगनीज जी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है sir
Plant requires magnesium for magnesium की ज़रूरत क्यों है बच्चों?
magnesium की ज़रूरत
Protein synthesis chlorophyll synthesis cell wall development holding cells together तो magnesium is for ring structure of chlorophyll chlorophyll synthesis में ज़रूरत पड़ेगा इसका।
तो जी। यहाँ पे बी हो जाएगा option correct.
Sulphur is an important nutrient for optimum growth and productivity ma'am ने जो पॉइंट आप लोगों को पहले बीच में बताया था डिस्कशन के बाद सल्फ़र में तो तो कौन सी फैमिली है जिसमें ये प्रेजेंट होता है वो आप बताइए।
Optimum growth and productivity की ब्रेसिकेसी का मेंबर है। जी।
वैसे मैम ने बता ही दिया ऑयल सीड क्रॉप्स और oil seed crops mustard oil वगैरह कहाँ से?
ठीक है।
ब्रेसिकेसी।
ब्रेसिकेसी। तो sir that's it for today's episode. I hope आपको ये एपिसोड बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और जुड़े रहिएगा हमारे साथ नेक्स्ट एपिसोड के लिए। तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।